पाठ शोडशह समशीलेशु विभाती मैत्री स्म प्रकरणम एकदा मंडुकेन सह एकस्य मूशकस्य मैत्री अभवत उभाव सुखेन वार्ताम कुर्वन्तव समयम नयतह स्म एकस्मिन दिवसे तौ अचिंत यताम यत अत्र आवयोह भोजनम दुरलभम जातम अतह अन्यत्र गत्वा जीवन यापनम कुर्याव एक बार मेडक के साथ एक चुहे की मित्रता हो गई दोनों सुख पूर्वग बात चीत करते हुए समय बिताते थे एक दिन दोनों ने सोचा कि यहां हम दोनों का भोजन मुश्किल हो गया है इसलिए अन्य इसी स्थान पर जाकर जीवन यापन करें इती अवधार्य उभाव प्रचलतहस्म मार्गे मंडू कह वदतिस्म कियत शोबनम भवेत यदी सूत्रेण द्रणेन आवयोह शरीरे बद्धे स्याताम कदापि वियोगह एव न भविशते सर्वत्र सह एव गमिश्यावह मूश कह तस्य वचनस्य स्वागतम करोतिस्म तत्रसुत्रेण शरीरे निबध्य ताव अग्रे सरतहस्म यहाँ विचार करके दोनों चल दिये रास्ते में मेंडक बोला इन्या अच्छा होता यदी हम दोनों के शरीर मजबूत ठागेशे बन्दे हों कभी भी अलग ही नहीं होंगे सबी जगा एक साथ ही जाएंगे चुहे ने उसकी बात का स्वागत किया वहाँ दोनों शरीर को धागे से बान कर आगे बढ़ने लगे मंडु कह स्वभावेन उत्पल्युत्य गच्छतेस्म सुत्रबदह मुशकह एवं विधया गत्या कष्टमनु भवतिस्म अग्रे गत्वा तौम एकं तडागं पश्यतहस्म जलम तु मंडु कस्य प्रिया क्रीडास थली जलम द्रिष्टवा मुधितह मंडु कह तस्मिन कूर्दती स्म जल क्रीडाम च अकरोत परम मुशकस्य दशा जले शोचनिया अभवत सह तरणम न जानाति स्म सह मित्रम पुनह पुनह प्रार्थयत बहिह निस्सरतु भवान अहम जले वस्तुम नाशकनोमी किन्तु टर टर कुर्वानह मंडु कह किमपिनश्रणों तिस्मा अत्रांतरे एकेन शेनेन जलात निस्सूर्तम यत्मानह मुशकह द्रिष्टह सह जटत्यव निचैह आगत्य अभिपत्यच मुशकाम ग्रिहित्वा आकाशम उत्पततिस्मा मुशकेन सह सूत्रबधा मंडु कह अपितस्य शेनस्य स्वादु भोजनम अभवत मेंडक सोभाव से ही उचलते हुए जा रहा था धागे से बंधा चुहा इस तरह चलने से कष्ट महसूस कर रहा था आगे जाकर उन दोनोंने एक तालाब देखा जल तो मेंडक का प्यारा खेल का मैदान होता है जल देखकर ही प्रसन होकर मेंडक उसमें कूदा और जल क्रिडा करने लगा लेकिन जल में चुहे की दशा शोचनिये हो गई वहत तैरना नहीं जानता था उसने मित्र से बार बार निवेदन किया अब बहा निकलिये मैं पानी में नहीं रह सकता लेकिन टर टर करते हुए मेंडक ने कुछ भी नहीं सुना उसी समय एक चील ने जल से बाहर निकलने के लिए प्रयास करते हुए एक चुहे को देखा वह जल्दी से नीचे आकर और चुहे को जपट कर अर्था चोच में दबा कर आकाश में उड़ गया चुहे के साथ धागे से बना मेंडक भी उस चील का स्वादिष्ट आहार अर्थात भुजन बन गया अत एव विद्व दभी उच्चयते असमानेशु मैत्री कदापिन कर्तव्या समशीलेशिव विभाति मैत्री इसी लिए विद्वानों का कथन है अपने से भिन के साथ मित्रता कभी नहीं करनी चाहिए समान के साथ ही मित्रता शुभा देती है